एबिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं फैंग मिस्टर चू को सब कुछ बता चुका था और यहां पर जो मिस्टर चू है वो सारे बात जानने के बाद बहुत ही ज़्यदा परेसान हो जाता है और वो फैंग से पूछते है क्या वो उस गुकिन को नहीं ला सकता फैंग कहता है हां मैं उस गुकिन को तो ला सकता हूं और मैं खुद की प्रोटेक्ट कर सकता हूं पर अब दोनों का क्या यह बाद सुनके मिस्टर चू थोड़ा सा और भी ज़्यदा परेसान हुए था है इस बारे में वो क्या करेंगे और उनको परेसान देखके जो परेसा तो खुला है और दर्बज़े के आगे एक ट्रैप है तो जब उसको पता चलता है तो वो अपने पावर से उस ट्रैप को तोड़ देता है और अंदर जाने लगता है और वहीं पर दूसरे साइट डर सी वो अपने लास्ट फाइट को फैंग के साथ यत कर रहा था औ यहां आगे इदर ओदर की बातना करकी डर्शी से कहता आए मिस्टर चु ने कहा है तुम चाहो तो मर्नी बात में भी दे सकते हो जी इस बात को पीर सभाण की की ब्लेम मत कर और यह काकर एक बात में बैने करने के लिए बाग्ट टाइम से रून रहे हो हीहें कैता है刃 जब से तुम मुझे या नएंग फैमिली में मिले हो तब से मैं अच्छे मेरा पीछा कर रहा हूं और आता है मैं तुम्हें बहुत चीज़ पहापस कर दूंगा बाद में कहां थाना और यंदुनें बातों को बीच में ओपकरंना पर पर मुझे बदे सकता हो कैसे तुम लोग और रूट लेते सॉँ और इस को सुनके डासी कहता है मैं तुम्हें मिस्टर चू का जो भी पैसा है वह सब कुछ देदूँगा पर तुम मुझे इसको हरने में मदद करो चैनल कहता है क्या तुम मेरे एनेमी बन जाओगे फैंग यूहेंग से कहता है मुझे इन सब से कुछ भी फरक नहीं परता मैं बस अपने काम कर रहा हूँ अब जो डासी है वो गुकिन को लेके यूहेंग के उपर अटेक करना स्टार्ट कर देता है यूहेंग अपने पावर से उनके उपर अटेक करने के लिए तैर हो देता है और यूहेंग को पावर को देखके डासी फैंग को बता देता है उसके इस पावर से वो किसी भी वूट को कंट्रोल कर सकता है और ये बस सुनके फैंग अपने हाथ में फायर पंच बना के अटक कर देता है और उसकी इस अटक को देखके यू हैंग कहता है क्या डार्क फोर्स है तुम्हारे पस और अब उसके इस डार्क फोर्स को देखके यू हैंग अपने पावर्स को बढ़ा के एक वाटर अटक करता है जो डासी है वो फैंग को बचने के लिए कहता है पर फैंग पकड़ायता है उस वाटर अटक में अब जो यू हैंग है वो कहता है क्या तुमको लगता नहीं हो फैंग डार्सी से कहता है एक जगा खड़े मत रहो कुछ करो डार्सी कुकिन का यूज़ करके फैंग को बचाता है अब वहीं पे जो यू हैंग है वह अपनी पावार्स को बढ़ा के एक और पावर्फुल एटक करने लगता है और उसको एटक करते हुए देखके डार्सी पना म्यूजिकल रिंग एक एक करते है कुखिन का यूज़ करके और उसका अटक को कुछ समय के रोक के फैंग से यहां से निकलने के लिए है और वो लोग वहां से निकलते इससे पहले जो यूह हैं वो आके कहता है कि तुम लोग यह से भागने के बदे में सोच रहे हो बेकर में कोशिस मत करो और यहाँ पे जो fang है वो आपग डासी से कहता है मैं यहाँ पे fire earth diagram अरा का استعمल करने बाला हूँ डासी सौक होते होँ यह कहता है क्या? तुम क्या करने बाला हो? और अब यहां पर जो फैंग है वो उस एरा को तयार करना लगता है और उसको इस एरार तयार करते हुए देखके यू हैंग बहुती ज़्यादा सौक होता है और ही पर जो एविसोट है वो खतम हो जाता है